दोस्तों नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। मित्रों, आप लोग बार बार डिमांड कर रहे थे कि सर कुछ नया practice set लाइए, नया practice set लाइए। वैसे तो पुराना जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में आपको लगभग बीस चालीस चालीस पचास practice set तो वहाँ पड़ा हुआ है पहले से ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार देख रहे हैं तो आप उस practice सेट को अवश्य देख लीजिएगा। और जो मेरे साथी देख चुके हैं, जाहिर सी बात है उनको चाहिए कि हाँ चलिए कुछ नया चाहिए, तो चलिए अब हम नया practice सेट भी आपको दे रहे हैं। आ, क्योंकि थोड़ा सा समय का अभाव के कारण ज़्यादा लंबा तो नहीं और आपका वीडियो लंबा होगा इसके वजह से भी पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चन का ही हम आपको practice सेट देंगे। लेकिन जो प्रश्न रहेगा वो बिल्कुल एक तरह से समझिए कि रिसर्चेज क्वेश्चन रहेगा और काफ़ी डीपली जानकारी आपको यहाँ से दिया जाएगा, ठीक है ना। तो आइए हम लोग देखते हैं practice set नंबर टू। हालांकि practice सेट नंबर वन इसके पहले पंद्रह क्वेश्चन का आप देख चुके होंगे, नहीं देखेंगे तो प्लेलिस्ट में आप उसको देख लीजिएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? देखिए अच्छा प्रश्न है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, इस पंद्रह प्रश्न में अगर आप दस प्रश्न भी कर लेते हैं तो समझिए कि आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है। और आप कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है, और पूरी ईमानदारी से। कहने मतलब ये कि मान लीजिए कि उसको अन्यथा आप लोग मत लीजिएगा, मुझे ऐसा नहीं कहा पर कोई डाउट है, लेकिन एक छोटा सा मैं एग्जांपल बता रहा हूँ। जिस मान लीजिए कोई बुक लेकर या कुछ ऐसा चीज़ है कि आप लेकर के उसको ढूंढ करके फिर बतावें तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। अपना खुद का मूल्यांकन करने के लिए है ये। हम ईमानदारी से कितना जानते हैं, क्योंकि हमको तैयारी करनी है और इस परीक्षा को निकालना है, 2022 की परीक्षा को हर हालत में। तो इसलिए उसके हिसाब से आपको काम करना होगा। पूरी ईमानदारी से खुद का मूल्यांकन करके बताएंगे कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ, कितना आप इसमें से जान रहे थे। मेरे का मतलब ये है। चलिए, तो ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं आपको ये बताना है। दस मंडल, बीस मंडल, तीस मंडल या पच्चीस मंडल। आपके पास मैं दस सेकंड का समय दे रहा हूं, आप देखिए स्क्रीन पे क्वेश्चन है। दस मंडल, बीस मंडल, तीस मंडल या पच्चीस मंडल। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है? आशा है कि आप अपना मूल्यांकन कर लिए होंगे, आप टिक कर चुके होंगे कौन सा विकल्प सही है। तो मैं आपकी जानकारी बताऊं, पहला विकल्प दस मंडल, जो दस मंडल यानी दस जो पहला यानी विकल्प नंबर ए जो लगाए हैं उनका सही है, ठीक है ना। अब देखिए ऋग्वेद, आप जानते हैं कि ऋग्वेद एक वेद है जो चार वेद में एक वेद है। और ऋक का जो शाब्दिक अर्थ होता है मित्रों, मैं आपको थोड़ा और भी जानकारी दे दूं, इसका मतलब होता है स्तुति करना। क्या होता है? ऋक का मतलब होता है स्तुति करना। तो इसमें कुल जो है कि दस मंडल हैं, ठीक है ना। और ऋचाएं यानी श्लोक जिसको कहा जा सकता है, ऋचाओं की संख्या अगर पूछा जाए तो दस हजार पाँच सौ अस्सी ऋचाएं इसमें है। कुल कितनी ऋचाएं हैं? दस हजार पाँच सौ अस्सी। ये इतनी क्या है? ऋचाएं हैं।
और ये आपको ये जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, और इसका प्रयोग जो है कि प्रायः यज्ञों के अवसर पर देवताओं की स्तुति करने के लिए किया जाता है। तो एक प्रश्न बन सकता है यहाँ से कि किस वेद की ऋचाओं का प्रयोग देवताओं की स्तुति करने के लिए किया जाता है, तो आपका आंसर होना चाहिए क्या? ऋग्वेद। ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं। यह भी क्वेश्चन ऋग्वेद से ही है। तो ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? अब मैं तो इसके पहले आप मंडल पढ़ चुके, मैं ऋचाओं के बारे में बता दिया कि दस हजार पाँच सौ अस्सी ऋचाएं हैं। अब आपको ये बताना है कि इसमें कुल कितने सूक्त हैं। तेईस सौ अस्सी सूक्त हैं, या एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, या दो हज़ार दस सूक्त हैं, या एक हज़ार अड़तीस सूक्त हैं। चारों में कौन सही है? आप आंसर टिक करिए और अभी मैं बताने चल रहा हूं, आप उसे मिलान करिए कि आपका सही या गलत है। यानी विकल्प नंबर दो यानी का बी कह सकते हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त इसमें है। ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है और आपकी जानकारी के लिए बहुत अच्छा रहेगा ये, क्योंकि अब हम लोगों को डीपली क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बदलते हुए परीक्षा का पैटर्न जो है कि काफ़ी एक नया मोड़ ले चुका है, उसी हिसाब से हम लोगों को तैयारी करनी पड़ेगी। चलिए तीसरा प्रश्न हम देखते हैं, यजुर्वेद के कुल कितने भेद हैं? अब यजुर्वेद में भेद भी होते हैं, तो कुल कितने भेद होते हैं आपको ये बताना है। दो भेद हैं, चार भेद हैं, तीन भेद हैं, या फिर पांच भेद हैं। हम एक दो तीन चार लगाएं, आप ए बी सी डी भी कर सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार, चाहे जो भी है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आप ट्रिक करिए कि कुल कितने यजुर्वेद में कुल कितने भेद हैं, यजुर्वेद के कितने भेद होते हैं। आशा है कि आप लगा चुके होंगे। अब मैं आपकी जानकारी बताऊं, विकल्प नंबर ए कौन सा ही है? विकल्प नंबर ए यानी कि पहला दो भेद हैं। कौन कौन भेद होते हैं उसका नाम मैं आपको बता दूं, एक होता है कृष्ण यजुर्वेद और दूसरा होता है शुक्ल यजुर्वेद। ठीक है ना, कृष्ण यजुर्वेद और दूसरा क्या है? शुक्ल यजुर्वेद। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कृष्ण यजुर्वेद में मंत्र के साथ साथ गद्यों की व्याख्या, ये दोनों चीज पाया जाता है। एक प्रश्न आपसे यहां बन सकता है कि किस वेद में मंत्र के साथ गद्यमय व्याख्यान भी पाया जाता है, तो आपका उत्तर होगा कृष्ण यजुर्वेद। लेकिन शुक्ल यजुर्वेद में क्या है, केवल यह मंत्रों का भाग ही संकलित है, इसमें गद्यांश का यानी गद्यमय व्याख्या इसमें नहीं किया गया है, बस केवल इसमें आ, केवल मंत्र है। तो एक प्रश्न यहाँ बन सकता है कि किस यजुर्वेद में केवल मंत्र है, उसमें गद्य का व्याख्या नहीं किया गया है, तो आपका उत्तर होगा शुक्ल यजुर्वेद। ठीक है ना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार की तरफ। सामवेद में कुल कितने मौलिक मंत्र है? बहुत अच्छा प्रश्न है और ये बिल्कुल टीजीटी में पूछने लायक प्रश्न है। कितना हो डीपली अगर पूछा जाएगा प्रश्न तो इससे डीपली नहीं जाएगा। और डीपली क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं कि कितना एक आंतरिक स्तर का क्वेश्चन है, कितनी गहराई से इसका आ, मतलब आंसर निकाला गया है, कितना मतलब इसका वो किया गया है। ठीक है ना। तो चलिए, सामवेद में कुल कितने मंत्र हैं? क यानी कि ए पचहत्तर, बी अठहत्तर, सी पैंसठ और डी यानी कि घ पचास। आप बताएंगे कि सामवेद में कुल कितने मंत्र हैं। आशा है कि आप अपना टिक लगा चुके होंगे। अब मैं आपको बता रहा हूं, यह आपका विकल्प नंबर ए यानी कि क सही है। कुल कितने मंत्र हैं? तो कुल पचहत्तर इसके मौलिक मंत्र हैं, ठीक है ना। और शेष मंत्र जो हैं ऋग्वेद से लिए गए हैं। तो एक प्रश्न आपका यहां से बन सकता है कि सामवेद में उसके मौलिक मंत्र तो पचहत्तर हैं, लेकिन शेष मंत्र किस वेद से लिए गए हैं? तो आपका उत्तर होगा ऋग्वेद से लिए गए हैं, ठीक है ना। चलिए अगला बहुत शानदार प्रश्न है। देखिए पूरा आप practice सेट पढ़ लेंगे ना तो एकदम मस्त हो जाएंगे, क्योंकि ऐसा प्रश्न शायद ही आप कहीं पाए होंगे। मैं नहीं कह सकता मैं इकलौता ऐसा हूँ कि मैं पढ़ा रहा हूँ ऐसा, लेकिन ये कि बहुत कम मिलता है, ठीक है ना। काफ़ी मेहनत किया जाता है तब जाकर इस तरह से प्रश्न निकल कर आ पाते हैं। चलिए एक प्रश्न है कि टोना टोटका किस वेद में मिलता है? टोना टोटका, ठीक है ना, किस वेद में मिलता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। अथर्ववेद में, सामवेद में, यजुर्वेद में या फिर ऋग्वेद में। ज्यादातर प्रश्न आज मैं वेदों से उठाया हूं, ताकि वेद से अगर कोई प्रश्न आवे तो मुझे नहीं लग रहा कि इससे ज्यादा गहराई से कोई प्रश्न आ सकता है। तो मैं आज वेदों को आपका कंफर्म कर देता हूं कि अगर किसी भी वेद से, ब्राह्मण से या उपनिषद से अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो इसी तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और इसी तरह से आपको तैयारी करनी होगी, ठीक है ना। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अगर आप कई बार बोलते भी हैं कि सर कुछ पुस्तकों के बारे में बताइए, कौन-कौन सा पुस्तक पढ़ना बेहतर रहेगा, तो एक बार आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, कई पुस्तकों के लिंक वहाँ मैं दे रखा हूँ। आपको जो अच्छा लगे, जो प्रश्न, जो पुस्तक मैं दिया हूँ सब प्रमाणिक पुस्तकें, अच्छी पुस्तकें हैं, जो आपको अच्छा लगा आप उसको वहाँ से परचेस कर सकते हैं। या फिर उसमें कई वीडियोस का लिंक भी जो डायरेक्ट आप उस वीडियो को देख सकते हैं, कई प्लेलिस्ट का लिंक आप उसको देख सकते हैं। तो कई माध्यम से मैं आपकी तैयारी करवा रहा हूँ। और जो पीडीएफ मैं बनाता हूँ उसको मैं अपने Telegram Channel पर डाल देता हूँ। Telegram Channel का भी लिंक वहाँ है, आप वहाँ से Telegram Channel से पीडीएफ आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, अपना नोट्स तैयार कर सकते हैं कई माध्यम से। इसके अलावा मैं मेरा जो फेसबुक पेज है उसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से उसकी, उस मेरे फेसबुक पेज पे जा सकते हैं, वहाँ से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि एक रिक्वेस्ट मैं आपसे ज़रूर करूंगा कि आप मेरा प्लेलिस्ट अवश्य देख लीजिएगा, क्योंकि प्लेलिस्ट में एक बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्नों का वीडियो वहां आपको मिलेगा और वो कम से कम तीन सवा तीन सौ से ज़्यादा वीडियो उसमें उसमें है practice सेट में, कई सॉरी वो प्लेलिस्ट में कई फोल्डर मिला करके हैं। तो उन सभी फोल्डर्स को आप देखिए, हर एक वीडियो बहुत ही शानदार है और बहुत गजब का है और बहुत सारे practice सेट भी है। हाँ, कुछ practice सेट्स में एक आध दो प्रश्न थोड़ा सा आई स्लिप होने के कारण कुछ गलत हो गया है, उसको हो सकता है मैं सुधार ना पाया हूँ, तो अगर ऐसा कहीं कुछ होगा तब कमेंट करके बता दीजिएगा, उसको सुधार कर लिया जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़िए। अगर आप यहाँ से निरंतर वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं और अपनी तैयारी पुख्ता करना चाहते हैं तो कहने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग इस समय काफ़ी अच्छा प्रेम प्रकट कर रहे हैं इस चैनल के साथ, बड़ा प्यार दुलार है, लाइक भी आप लोग काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते चलिए और अगर आप नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो टोना टोटका किस वेद में मिलता है? तो यह आपका मिलता है मित्रों, आप तो अब तक लगा चुके होंगे कि किस में मिलता है, टिक कर चुके होंगे। तो आपको मैं बताऊं अथर्ववेद में मिलता है, यानी कि विकल्प नंबर ए, अथर्ववेद में टोना टोटका मिलता है, ठीक है ना। चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं कि वैदिक संस्कृत में व्यंजनों की संख्या है, कितनी संख्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है। वैदिक संस्कृत, ये ऐसा आता है यहाँ से प्रश्न, वैदिक संस्कृत से कुल कितने <clears throat> व्यंजनों की संख्या है? तो आप बताएंगे क उनतालीस, ख पैंतालीस, ग छत्तीस और घ बयालीस। इसमें से कुल कितने व्यंजनों की संख्या है? आशा है कि आप टिक कर चुके होंगे। अब चलिए मैं आपको बताता हूं। तो वैदिक संस्कृत में मित्रों, वैदिक संस्कृत में व्यंजनों की संख्या है उनतालीस, थर्टी नाइन, क, ठीक है ना। क विकल्प इसमें आपका सही, यानी कि ए विकल्प आपका सही है, क्योंकि डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा और डॉक्टर उदयन तिवारी तथा कपिल देव द्विवेदी आदि ये जो तीन विद्वान हैं, इनके अनुसार जो वैदिक ध्वनियां हैं ये तो बावन मानी जाती हैं। कितनी मानी जाती हैं वैदिक ध्वनियां? बावन मानी जाती हैं। जो आज हिंदी के वर्णमाला में भी वही चीज़ है कि मतलब कुल कितने वर्ण हैं, तो ठीक है बावन है, लेकिन उसमें स्वर की बात अगर किया जाए तो स्वर इसमें तेरह है। किसमें? वैदिक संस्कृत में स्वर कितने हैं? तेरह हैं। और ये व्यंजन की संख्या कुल कितनी है? उनतालीस है। इसलिए कुल मिलाकर के संख्या कुल कितना हो जा रहा है? बावन हो जा रहा है। जबकि हिंदी में आपका जो व्यंज स्वर है तेरह ही होता है, क्योंकि अंग और अह तो अनुस्वार और विसर्ग यानी का जो वाह के दायरे में आ जाते हैं, तो इसलिए आपके स्वरों की संख्या ग्यारह ही मानी जाती है, जबकि इसमें तेरह है, ठीक है ना। तो ये आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। और डॉक्टर हरदेव बाहरी ने स्वरों की संख्या चौदह मानी। एक प्रश्न आपके यहाँ से बन सकता है कि डॉक्टर हरदेव बाहरी ने वैदिक संस्कृत में स्वरों की कुल कितनी संख्या मानी है, तो चौदह मानी है। तो एक चीज़ यहाँ से एक ही लाइन में एक ही क्वेश्चन से मैं कई क्वेश्चन आपका हल करवा दे रहा हूँ, यानी कि वैदिक संस्कृत में व्यंजनों की संख्या उनतालीस, स्वरों की संख्या तेरह। लेकिन अगर डॉक्टर हरदेव बाहरी के अनुसार अगर बात किया जाए कि हरदेव बाहरी के अनुसार स्वरों की कुल कितनी संख्या है, तो आपका हो जाएगा चौदह। क्लियर हुआ? चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
लौकिक संस्कृत में कुल ध्वनियों की संख्या कितनी? अब लौकिक संस्कृत की बात आ गई, वो तो था वैदिक संस्कृत, तो लौकिक संस्कृत में ध्वनियों की कुल कितनी संख्या है? अब यहाँ आपको ये बताना है, पैंतीस, अड़तालीस, उनचास या फिर तिरपन, ठीक है ना। तो लौकिक संस्कृत क्वेश्चन नंबर सात, इसमें कुल कितने ध्वनि, ध्वनि का मतलब स्वर और व्यंजन सब मिला करके यहाँ बात हो रही है, तो कुल कितने आप बताएंगे? पैंतीस, अड़तालीस, उनचास और तिरपन। तो ये आपका सही विकल्प होगा ख, सात का ख कितना? अड़तालीस। लौकिक संस्कृत में कुल कितनी ध्वनियों की संख्या है? अड़तालीस ध्वनियों की संख्या पाई जाती है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। पाली भाषा में कुल कितने कारक हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है, इसके पहले परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। पाली भाषा में कुल कितने कारक हैं? अब आपको बताना है, तीन, छः, आठ या सात। हालांकि थोड़ा सा दिमाग दौड़ाएंगे तो इसका उत्तर आप ढूंढ सकते हैं, पता कर सकते हैं कि कितना है। थोड़ा सा दिमाग दौड़ाएंगे तो पता चल सकता है। चलिए, आशा है कि आप अपना टिक कर चुके होंगे। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं, तो इसमें संख्या है आठ का ख, यानी कि छह कारक। इसमें कुल कितने कारक हैं? छह कारक। पाली भाषा में कुल छह कारक होते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। और एक एक प्रश्न आप पढ़ेंगे तो एकदम मस्त हो जाएंगे। जैसे देखिए अगला प्रश्न देखिए, हलंत का प्रयोग किस भाषा में नहीं होता है? सोचिएगा, हलंत का प्रयोग किस भाषा में नहीं होता है। तो अब यहां देखिए, पाली भाषा, अपभ्रंश भाषा, हिंदी भाषा या फिर संस्कृत भाषा, इसमें किसमें हलंत का प्रयोग नहीं होता है? आशा है कि आप इसको इसके सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको बता दूं, संस्कृत में तो होता ही है, हिंदी में तो होता ही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। रही बात अपभ्रंश से, तो अपभ्रंश से हिंदी का विकास हुआ तो जाहिर सी बात अपभ्रंश में भी होता है। अब ये कहीं बच रहा है, वही आपका उत्तर हो जाएगा क्या? पाली। पाली भाषा में हलंत का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम लोग आते हैं, अभी हम लोग पाली ग्रंथों से कुछ क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब त्रिपिटकों की संख्या तो जानते हैं, बताने का आवश्यकता नहीं, इतना तो आप जानते हैं कि त्रिपिटक कुल कितने होते हैं। तो त्रिपिटकों की संख्या तीन होती है, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ठीक है ना। और पाली का अर्थ जहां तक है मित्रों, एक मैं बताऊं, एक क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा लगेगा कि पाली का अगर जो मूल अर्थ क्या है, बुद्ध का वचन, यानी बुद्ध वचन। पाली का जो अर्थ है यह क्या है? बुद्ध वचन है, ठीक है ना, बुद्ध वचन।
तो ये इसका मूल अर्थ है। और यह इसमें तीन, ये इसके मूल ग्रंथ पाए जाते हैं, तीन त्रिपिटक ग्रंथ पाए जाते हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। और बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए इन्हीं पिटकों को सम्राट अशोक का पुत्र, जिसका नाम क्या था, कुमार महेंद्र। कुमार महेंद्र जब लंका गया था, इन्हीं पिटकों को लेकर के, इन्हीं ग्रंथों को लेकर के गया था। और समय कब था? दो सौ इकतालीस ईसा पूर्व, ठीक है ना। पाली भाषा का प्रथम यह देश भाषा का, पाली भाषा को भारत की प्रथम देश भाषा भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो इसको भी याद रखना है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि देश की प्रथम भाषा क्या है, माने भारत की प्रथम देश भाषा क्या है, तो आपका उत्तर हो जाएगा क्या, पाली, ठीक है ना। अब देखिए, अब आपको ये बताना है कि सुत्त पिटक में कुल कितने निकाय होते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत शानदार प्रश्न है और ऐसा प्रश्न शायद आपको कहीं मिले। सुत्त पिटक में कुल कितने निकाय होते हैं? पांच निकाय, तीन निकाय, दो निकाय या फिर चार निकाय। प्रश्न नंबर दस, ठीक है ना, आप इसका सही उत्तर बताएं। चलिए अब मैं बताता हूं आपका सही उत्तर क्या है। तो दस का आपका हो जाएगा क, पांच निकाय। कुल कितने निकाय होते हैं? पांच निकाय होते हैं क। सुत्त पिटक में कुल कितने निकाय होते हैं? पांच निकाय होते हैं। आगे देखिए, अभिधम्म पिटक में कुल कितने ग्रंथ होते हैं? अब अभिधम्म पिटक के अंतर्गत ग्रंथ हैं, तो अभिधम्म पिटक के अंतर्गत कुल कितने ग्रंथ हैं आपको ये बताना है। तीन है, सात है, चार है और दो है। कौन सा ही आप बताएंगे? आप जल्दी बताइए। तीन, सात, चार और दो। आशा आप टिक कर चुके होंगे। चलिए मैं आपको बताता हूं। तो इसका उत्तर हो जाएगा ख। कुल कितने पिटक हैं? तो सात पिटक है। अभिधम्म, सॉरी पिटक नहीं ग्रंथ, अभिधम्म पिटक में कुल कितने ग्रंथ हैं? तो सात ग्रंथ हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग प्रश्न नंबर बारह के तरफ। डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार प्रतीच्य भाषा, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। भाषा के वर्गीकरण में जब आप आएंगे तो बहुत शानदार प्रश्न यहाँ से आपको मिल रहा है। विशेष करके ये इस तरह के प्रश्न जो है कि मतलब शायद ही आपको मिले, बहुत कदाचित आपको इस तरह का प्रश्न मिल सकता है, ठीक है ना। आइए देखिए, तो डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार प्रतीच्य भाषा में आता है, क्या आता है? राजस्थानी आता है, उड़िया आता है, गुजराती आता है या फिर सिंधी आता है। तो देखिए धीरेन्द्र वर्मा जो है कि भाषा को जो वर्गीकरण किए हैं, यह पांच वर्गीकरण किए हैं, उदीच्य में, प्रतीच्य में, मध्यदेशीय में, प्राच्य में या फिर दक्षिणा दक्षिणात्य में। अब इसके अंतर्गत जो बोलियां हैं, हमारी हिंदी की जो अठारह बोलियां हैं, इन बोलियों को यह अलग अलग वर्गीकरण किए हैं। तो तो मैं आपको बताऊंगा भी, लेकिन पहले आपका प्रश्न ये है कि प्रतीच्य भाषा में कौन सा, मतलब किस भाषा का प्रयोग आता है, कि मतलब कि कौन सी बोली का प्रयोग आता है, एक बोली कहिए चाहे भाषा कहिए, ठीक है ना। राजस्थानी, उड़िया, गुजराती या फिर सिंधी।
चलिए बताइए सही क्या है प्रतीच्य में। आशा है कि आप टिक कर चुके होंगे। अब मैं आपको बता रहा हूं, तो प्रतीच्य भाषा में जो है ये आपका विकल्प नंबर सी यानी कि ग क्या आएगा? गुजराती आएगा। गुजराती जो है प्रतीच्य भाषा के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। <clears throat> अब देखिए जहां तक हम बताए कि पांच ये वर्ग बांटे हैं, तो देखिए उदीच्य में पहला एरिया है उदीच्य, तो उदीच्य में यह तीन भाषाओं को रखे हैं उदीच्य में। क्या? एक है सिंधी, ध्यान रखिएगा यह बहुत अच्छा प्रश्न, आप इसको नोट्स बना सकते हैं। एक है सिंधी, एक है लहन, लहंदा, लहंदा, ठीक है ना, और एक है पंजाबी। क्या है? पंजाबी, सॉरी, ये क्या है? पंजाबी, ठीक। प्रतीच्य में तो आप जान गए, प्रतीच्य में क्या जान गए? गुजराती। अब मध्य देशी में आपको थोड़ा मैं मौखिक बताता हूँ, थोड़ा लिखने में कुछ टूल्स का दिक्कत है इसलिए उतना स्क्रीन भी छोटा है इसलिए नहीं लिख पा रहा हूँ, तो ज़्यादा से मतलब स्पेस चाहिए। मैं बता दूँ मध्य देशी भाषा में राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी। आप वॉइस सुनकर भी आप नोट्स बना सकते हैं। मध्य देशी भाषा में राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी आता है। जबकि प्राच्य में, प्राच्य में क्या आता है? उड़िया, असमिया, बंगला, ये तीन भाषा प्राच्य में है। और दक्षिणात्य में क्या है? मराठी। तो दक्षिणात्य में मराठी, प्राच्य में उड़िया, असमिया, बंगला, मध्य देशीय में राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी, प्रतीच्य में गुजराती और उदीच्य में सिंधी, लहंदा और पंजाबी। ये इतना आता है। चलिए बहुत अच्छा, आगे हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेरह की तरफ। आठवां आश्चर्य एक एकांकी है, तो आठवां आश्चर्य जो है ये किसकी एकांकी है आपको ये बताना है। सॉरी, तो बताएंगे आठवां आश्चर्य। विभूति नारायण, बिमला लूथरा, विनोद वर्मा या फिर ज्ञान चतुर्वेदी, ठीक है ना। तो आपको आशा है कि आप टिक कर चुके होंगे। आपका है क्वेश्चन नंबर तेरह का उत्तर बिमला लूथरा, यानी कि बी ख। बिमला लूथरा जो है आठवां आश्चर्य की लेखिका है इस एकांकी का। आइए अगला देखते हैं। <clears throat> चौदहवां, असाध्य वीणा संकलित है, माने किस ग्रंथ में संकलित है, किस संकलन में संकलित है, आपको ये बताना है। असाध्य वीणा आंगन के पार द्वार में है, या फिर कितनी नाव में कितनी बार, या फिर आत्मनेपद, या फिर अंधेरे में। तो चौदह का आपका हो जाएगा ख। क्या हो जाएगा? ख, कितनी नाव में कितनी बार, ठीक है ना। पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, खबर की औकात किस विधा की रचना? बहुत शानदार प्रश्न है ये। खबर की औकात किस विधा की रचना है? तो <clears throat> ये आपका हो जाएगा, बताएंगे आप, कहानी है कि नाटक है कि उपन्यास है कि निबंध है। तो आपका हो जाएगा ये उपन्यास। क्या है? उपन्यास। पंद्रहवां का क्या हो जाएगा? ग, उपन्यास है, ठीक है। <clears throat> तो इस तरह से आज पंद्रह प्रश्न ही नहीं, इसके माध्यम से आप मुझे लग रहा है कम से कम पचास प्रश्न तो पढ़ ही चुके होंगे, क्योंकि एक का जब व्याख्या किया जा रहा है तो तीन चार प्रश्न निकल करके आ जा रहे हैं। तो इस तरह से, इसी तरह से छोटा-छोटा वीडियो देकर के आपकी तैयारी में बहुत ही बेहतरीन करवाता चलूँगा। साथ में किताबें पढ़ते चलिए, नोट्स पढ़ते चलिए, हम भी लगे हैं, आप भी लगिए, सफलता आपकी मुट्ठी में होगी। मैं एक चीज़ अवश्य बताना चाहता हूँ मित्रों, कभी हार नहीं मानना चाहिए, कभी हार नहीं मानना चाहिए, क्योंकि कहा गया है कि हम तोड़ सकते गगन के सितारे, हम तोड़ सकते गगन के सितारे, बुलंदी पे हो यदि इरादे हमारे, कदम चूम लेती हैं खुद आके मंजिल, मुसाफिर अगर अपनी हिम्मत न हारे। तो निसंदेह आप हिम्मत मत हारिए, मंजिल आपकी कदम चूमेगी 2023 में, क्योंकि परीक्षा तो 2022 में नहीं होना है, ये लगभग अब लगभग सुनिश्चित हो चुका है कि दिसंबर तक आपका पेपर नहीं होना है, जनवरी फरवरी मार्च भी जा सकता है। तो इसलिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, बल्कि खुश होने की ज़रूरत है कि हमको और ज़्यादा अवसर मिल गया पढ़ने के लिए। तो पढ़ाई करते रहें, मेहनत में कोई चूक नहीं। होता यह है कि <clears throat> जब का लेटर जारी होता है, एग्ज़ाम का डेट फिक्स होता है, तब हम जल्दी जल्दी पढ़ना शुरू करते हैं। ये तरीका सही नहीं है। आप कंटिन्यू चार घंटा पाँच घंटा चार घंटा पाँच घंटा पढ़ते रहिए, निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी। कंटिन्यू, वही कछुआ और खरगोश वाली बात है, तो खरगोश चाल चलेंगे तो असफलता मिलेगी, कछुआ चाल चलते रहिए, निरंतरता बनाए रखिए। बस इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ फिर हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।